नमस्ते दोस्तों, रियल क्विक इन्फो चैनल पर आप सभी लोगों का स्वागत है। कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करके आगे जरूर शेयर करिए। अब आप हमारे Patron यानी कि संरक्षक भी बन सकते हैं। आइए अब हम अपने आज के RealQuickAnalysis के बारे में चर्चा करते हैं। कल का दिन शायद चीन के राजा के लिए सबसे बुरा दिन साबित हुआ। इसका कारण यह नहीं है कि भारत के एग्जिट पोल्स में इंडियन प्राइम मिनिस्टर की जीत का अनुमान लगाया गया, बल्कि कारण यह है कि ओपिनियन और एग्जिट पोल्स के अनुमान के ठीक विपरीत ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री चुनाव जीत गए। परिणाम यह हुआ कि चीन के राजा और उनकी पालतू मीडिया को सांप सूंघ गया है। चीन की मीडिया को तो ऐसा झटका लगा है कि उसने यहाँ तक कह दिया है कि चुनाव परिणाम ऑस्ट्रेलिया और चीन के संबंधों के लिए घातक होंगे। पिछले तीन सालों से जितने भी ऑस्ट्रेलिया में ओपिनियन पोल्स हुए हैं, उनके अनुसार वर्तमान प्रधानमंत्री की करारी हार होना तय थी और लेबर पार्टी के लीडर विल शॉर्टन प्रधानमंत्री की शपथ लेने के लिए तैयार बैठे थे। जहाँ तक ऑस्ट्रेलिया की विदेश नीति का सवाल है, दोनों ही पार्टियों के बीच आम सहमति है, लेकिन चीन के साथ ऑस्ट्रेलिया के संबंधों को लेकर दोनों पार्टियों के विचार अलग-अलग हैं। यदि समझने के लिए बहुत ही सरल तरीके से कहा जाए तो लिबरल नेशनल कोलिशन एक तरह से भारत की एनडीए सरकार की तरह है, लेकिन लेबर पार्टी भारत की कांग्रेस पार्टी से मिलती-जुलती है। कहने की ज़रूरत नहीं है, लेबर पार्टी की जीत का जश्न चीन में मनाने की पूरी तैयारी हो चुकी थी। ऐसी भी रिपोर्ट्स आई हैं कि चुनाव प्रचार के दौरान चीन ने अनऑफिशियल लेवल पर सोशल मीडिया कैंपेन चला रखी थी, जिसमें वर्तमान प्रधानमंत्री मॉरिसन का पुरजोर विरोध किया जा रहा था। लेकिन चीन को ऐसा तगड़ा झटका लगा है कि अब उसे ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री मॉरिसन का सामना अगले तीन वर्षों के लिए करना होगा। अब आप यह पूछ सकते हैं कि चीन लिबरल नेशनल कोलिशन के इतने खिलाफ कैसे हो गया। सीधे शब्दों में सरकार ने चीन का उल्लू सीधा करने के बजाय ऑस्ट्रेलिया के हितों की रक्षा करने को ज़्यादा महत्व दिया। शायद आप जानते हो ऑस्ट्रेलिया का चीन सबसे बड़ा व्यापारिक साझेदार है, लेकिन ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका का दोस्ताना बहुत पुराना है। हम सभी को पता है चीन दूसरे देशों की आम जनता को गुमराह करने के लिए प्रचार प्रसार पर करोड़ों रुपए खर्च करता है, लेकिन ऑस्ट्रेलिया में चीन का यह रूप जब उजागर हुआ तो प्रधानमंत्री टर्नबुल के नेतृत्व में लिबरल नेशनल कोलिशन की सरकार ने कानून बनाया, जिसके अनुसार ऑस्ट्रेलिया में रह रहे व्यक्ति को दूसरे देश की तरफ से ऑस्ट्रेलिया की घरेलू राजनीति को यदि प्रभावित करना है तो उसे अपने आप को पहले रजिस्टर करवाना होगा। हालांकि यह कानून किसी विशेष देश के लिए नहीं बनाया गया था, लेकिन आपको भी पता है इसका टारगेट सिर्फ चीन था। जैसे ही यह कानून लागू हुआ, ऑस्ट्रेलिया के परमानेंटली रहने वाले चीन के करोड़पति को ऑस्ट्रेलिया से बाहर का रास्ता दिखा दिया गया, क्योंकि वह कम्युनिस्ट पार्टी की तरफ से ऑस्ट्रेलिया में डोनेशन देते फिरते थे ताकि ऑस्ट्रेलिया की राजनीति को चीन के हित में चेंज किया जा सके।
इसके बाद ऑस्ट्रेलिया की इसी गठबंधन की सरकार ने 5G नेटवर्क में चीन की कंपनियाँ जैसे हुआवे और ZTE में भाग लेने पर रोक लगा दी। ऑस्ट्रेलिया की सरकार ने चीन के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव में शामिल होने से मना कर दिया और साउथ चाइना सी में चीन के कब्जे और चीन के द्वारा अंतर्राष्ट्रीय कानून को तोड़ने की खुले में निंदा की। इसके जवाब में घमंडी चीन शांत तो बैठा, बैठेगा नहीं। उसने भी ऑस्ट्रेलिया के साथ अपने संबंधों को ठंडे बस्ते में डाल दिया। इसी बीच खबरें आई कि ऑस्ट्रेलिया को सबक सिखाने के लिए चीन ने ऑस्ट्रेलिया से कोयले के आयात पर 40 दिनों के लिए रोक भी लगा दी थी। टिट फॉर टैट लड़ाई के बीच चीन सपने देख रहा था कि इस चुनाव में उसकी प्रिय लेबर पार्टी जीत जाएगी, ताकि चीन ऑस्ट्रेलिया के अंदरूनी मामलात में दखल देकर अपना उल्लू सीधा करने में फिर सफल हो जाए। लेकिन लिबरल नेशनल कोलिशन ने फिर सत्ता में आ जाने से चीन के राजा के सपने चकनाचूर हो गए। इसी बीच ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री ने अपनी जीत को चमत्कार बताया है, लेकिन इस चमत्कार की असली कीमत तो चीन के राजा को चुकानी होगी। चीन को मुंह तोड़ जवाब देते हुए राष्ट्रवादी सरकार चुनने के लिए ऑस्ट्रेलिया की जनता को बहुत बहुत बधाइयाँ। नहीं तो चीन के प्रति नर्म रुख रखने वाली लेबर पार्टी ने चीन को आज गले लगा ही लेना था। कोई बात नहीं, भारत की ओर लौटते हुए एग्जिट पोल में जो परिणाम आए तो आए। आप समझदार हैं, इसलिए आइए तेईस तारीख को दोपहर तक का इंतजार करते हैं। कोई भी सरकार सत्ता में आए, आप सभी की तरफ से हम तो यही आशा करते हैं कि भारत के 5G रोल आउट में चीन को घुसने का मौका नहीं दिया जाना चाहिए। साथ ही अच्छा होगा कि हमारे देश में भी कानून बने कि चीन के टुकड़ों पर पलने वाले हमारे एक्सपर्ट्स और नेताओं को भी अपने आप को रजिस्टर करवाना पड़े। दोस्तों, आज का बेहद आसान सवाल है, किस देश के सरप्राइज इलेक्शन रिजल्ट ने चीन के राजा को जोरदार बिजली का झटका दिया है? आप अपने जवाब हमें नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर बता सकते हैं। हमारे कई दर्शकों ने पिछली वीडियो में पूछे गए सवाल का सही जवाब दिया था। उन सभी व्यूअर्स में से आज के लकी विनर हैं सचिन। दोस्तों, इस वीडियो को बनाते समय हमने कुछ ऑनलाइन लेख पढ़े थे, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगी। अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही भविष्य में ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए बेल आइकन पर जरूर प्रेस करें। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत अधिक धन्यवाद।